हेलो फ्रेंड वरन नाइट स्टे इन स्लोवाकिय कोटेज के बाद आज हम जा रहे हैं एक मिनी फोरेस्ट टूर पर यह भी स्लोवाकिय में एक टूरिस्ट प्लेस है और इसके लिए हम यहां स्टेशन पर आए हैं और यहां से एक मिनी ट्रेन हमें 40 मिनट में एक फोरेस्ट का राउंड लगवा कर वापस यहां लेकर आएगी और अब यह ट्रेन आ चुकी है और हम ट्रेन में बैठे हैं और इस ट्रेन में six passenger होने जरूरी है जब तक six passenger नहीं होते ट्रेन नहीं चलती है और फिर एक गार आया और उसने विशल दी और हमें बाइबार कहकर विदा किया और अब हमारा सफर स्टार्ट हो चुका था और हम सबको बहुत excitement हो रही थी कि forest tour कैसा होगा forest में क्या-क्या देखने को मिलेगा किस टाइप का होगा अब चलिए देखते हैं कैसा होगा और ट्रेन मारी बहुत slow speed से चल रही थी बहुत ज़्यादा तेज नहीं थी और ट्रेक के दोनों साइड बहुत ही सुन्दर सुन्दर व्यूस था बहुत ही प्यारे प्यारी हट थी ऐसे गाउं टाइप था और बीच बीच में जंगल भी था और रास्ते में forest tour में हमें थोड़ी थोड़ी दूरी पर म्यूजियम भी दिखाए दिये और अब ये रास्ते में वुड़ से बनाया हुआ बहुत ही सुन्दर म्यूजियम था यह देखे कितना सुन्दर था बहुत ही प्यारा म्यूजियम था और फिर एक stop is आया stop is पे आप अगर चाहे तो उतर सकते थे और फिर आगे walking करके आप आगे जा सकते थे और जब आपका मन करें तो आदे गंटे बाद दूसरे टेनाती थी आप उसमें बैठकर दुबारा आगे बढ़ सकते थे खुझे नजय करेंगे नजय कि दुबारा मन करें पांगे बसुबारा है अब यह आ गया था हमारा लास्ट टेशन यहाँ 20 मिनट में हम पहुँच गए थे और अब ट्रेन यही से वापिस जा रही है और इस छोटे से टूर में ही रास्ते में रेस्टोरेंट भी थे जहां पर आप स्नेक्स या ड्रिंक्स वगरा ले सकते हैं और इस 40 मिनट के मिनी फोरेस्ट टूर में हम बहुत प्यारे प्यारे व्यूज देखते हुए प्यूटिफूल नजारे देखते हुए अब हम वापस अपने उसी स्टेशन पर आ रहे थे और रेली में ये 40 मिनट का मिनी फोरेस्ट टूर अमेजिंग था और हम वापस आ गएते हुए झाल झाल झाल